नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dhairy academy one day examination trick पर, जो कि है UPTET, CTET, superTET और सभी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए। आज हम बात करेंगे Kishoravastha को अधिगम का कठिन काल क्यों कहते हैं। इस पर बहुत सारे सवाल आते हैं और लोग लगभग गड़बड़ कर देते हैं, तो मैंने उसके लिए एक आसान सी ट्रिक बनाई है जिससे आप आसानी से सभी कारकों को याद कर सकें और उसे अपने एग्जामिनेशन में अप्लाई कर सकें। तो आइए पढ़ते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं किशोरावस्था-अधिगम का कठिन काल। मतलब इसको याद करने की बहुत सारी अवस्थाएं हैं जिनको याद करने का आसान से ट्रिक बताने जा रहा हूं। उसके पहले आपको देखनी पड़ेगी एक विशेष मूवी, जिसका नाम है कबीर सिंह। कबीर सिंह आप देख लेंगे तो आपका आधा से ज़्यादा कंसेप्ट ऐसे ही क्लियर हो जाएगा। फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, कबीर सिंह देखेंगे, मैं सभी, सभी अवस्थाओं को कबीर सिंह रिलेट करके आपको याद करा दूंगा, सारी याद हो जाएंगी। तो पहला, स्वच्छंद मूल्यों के समायोजन से संवेगी उदासीनता, मतलब स्वच्छंद मूल्यों के, मूल्यों के समायोजन से, समायोजन से संवेगी उदासीनता, संवेगी उदासीनता। ये याद के लिए सेंटेंस याद कर लेंगे कि स्वच्छंद मूल्यों के समायोजन, बहुत ज़्यादा स्वच्छंद मूल्य रहते हैं तो संवेगी उदासीनता आ जाती है। फिर इसके बाद निषेधात्मक, निषेधात्मक दिवा स्वप्न से, दिवा स्वप्न से बाहरी काम तथा अध्ययन में अरुचि। तो ये सेंटेंस हमें याद करना है, इतना ध्यान देना है कि स्वच्छंद मूल्यों के समायोजन से संवेगी उदासीनता आ जाती है कबीर सिंह को। उसके बाद वो निषेधा, निषेधात्मक दिवा सबसे बाहरी काम तथा अध्ययन में अरुचि ले लेता है। ठीक है, तो इसको डिकोड कैसे करेंगे दोस्तों? सबसे पहले देखेंगे स्वच्छंद मतलब आदमी जवानी में क्या रहता है, फ्री रहना चाहता है, किसी के बाउंडेशन में, किसी के बंदिश में नहीं रहना चाहता, तो उसे क्या चाहिए? स्वच्छंदता चाहिए, स्वच्छंदता चाहिए, मतलब रोक टोक के बिना ज़िंदगी चाहिए। तो नियंत्रण और अनुशासन से मुक्ति चाहिए उसे, नियंत्रण और अनुशासन से मुक्ति अनुशासन से मुक्ति चाहिए उसे, ठीक है। तो एक बात ध्यान दीजिए, कबीर सिंह को भी अनुशासन से मुक्ति चाहिए थी। उसके बाद वो मूल्यों और आदर्शों पे नहीं रहना चाहता, वो उन सब में संघर्ष करता है कि मैं इधर चलूं या उधर चलूं। तो इसमें लिख लेंगे मूल्यों और आदर्शों में संघर्ष, मूल्यों या आदर्शों आदर्शों में संघर्ष। वो सोचता है शादी करें कि ना करें, करें कि ना करें, तो संघर्ष हो जाता है मूल्यों में, पुराने मूल्यों में और आदर्शों में संघर्ष हो जाता है। ऐसी कंडीशन में वो कहीं भी समायोजित नहीं हो पाता, कहीं भी सेट नहीं हो पाता, तो उसे समायोजन में असमर्थता आती है। समायोजन में, समायोजन में असमर्थता, ठीक है, असमर्थ, कहीं भी सेट नहीं हो पाता। उसके बाद क्या होता है, उसे गुस्सा बहुत आता है, संवेग बहुत रहता है, कहीं किसी चीज़ को जो है करने के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्तेजित हो जाता है, तो संवेगी अप, अब संवेगात्मक, संवेगात्मक अपरिपक्वता, अपरिपक्वता, कोई भी डिसीजन नहीं ले पाता, कोई भी निर्णय नहीं ले पाता और हर काम जो है जोश में, गुस्से में करता है, इसलिए उसे बोलते हैं संवेगात्मक अपरिपक्वता। और उसके बाद जब कुछ कम काम नहीं हो पाता, जब किसी चीज़ में सक्सेसफुल नहीं हो पाता, तो आखिरी में जाकर क्या हो जाता है, उदासीन हो जाता है। तो उसमें फाइनली उदासीनता आ जाती है। क्या आ जाती है? उदासीनता आ जाती है, उदासीन हो जाता है। उसके बाद आ जाती है उसमें उदासीनता, उदासीनता आ जाती है, ठीक है। फिर आगे फिर हमने देखा स्वच्छंद मूल्यों के समायोजन से संवागी संवेगी उदासीनता आती है। किसमें? किशोरावस्था में। ऐसे बंदे जो होते हैं ये इन सब चीज़ों से घिरे हुए होते हैं। उसके बाद देखिए आता है निषेधात्मक, मतलब सा सबसे निषेधात्मक, सबसे नेगेटिव व्यवहार करता है, निषेधात्मक व्यवहार हो जाता है इसका, निषेधात्मक व्यवहार हो जाता है सबसे। उसके बाद दिन में बड़े बड़े सपने देखता है कि मेरे पास बड़ी सी कार होगी, अच्छी सी जो है गर्लफ्रेंड होगी, सब कुछ होगा, तो दिन में स्वप्न देखता है, दिवा स्वप्न देखता रहता है, ये दिवा स्वप्न देखता है। बहिर्गमी प्रवृत्ति का हो जाता है, बाहिर्गमी प्रवृत्ति का हो जाता है, बाहिर्गामी प्रवृत्ति का हो जाता है, बाहिर्गामी प्रवृत्ति।
फिर इसके अंदर काम उत्तेजना, यौन वासना और यौन आकर्षण हो जाता है। इसके अंदर यौन की तरफ अपने निगेटिव सेक्स की तरफ अट्रैक्ट होने लगता है, यौन आकर्षण हो जाता है। उसके बाद आखिरी में अध्ययन में अरुचि हो जाती है, अध्ययन में पढ़ने लिखने में इसकी सारी की रुचि खत्म क्या हो जाती है, सारी रुचि खत्म हो जाती है, तो अध्ययन में अरुचि हो जाती है। तो हमने देख लिया कि सारी की सारी कंडीशन कबीर सिंह पिक्चर से मिल रही है कि हीरो कैसा होता है, स्वच्छंद मानसिकता का होता है, आदर्शों पर नहीं चलता, समायोजन नहीं कर पाता, किसी के साथ बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और आखिरी में क्या हो जाता है, उदासीन हो जाता है। ये याद हो गया। फिर याद कर लेंगे कि सबसे व्यवहार हारने के बाद सबसे व्यवहार निगेटिव हो जाता है, निषेधात्मक व्यवहार हो जाता है, दिन में स्वप्न देखता है, बहिर्गामी प्रवृत्ति हो जाता है, काम उत्तेजना बढ़ जाती है और पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता। तो ये सारी बातें जो होती हैं, जब कई बार पूछता है इनमें से कौन अधिगम का कठिन काल माना जाता है, तो आप हम लोग गलती कर देते हैं। तो हम लोग ये ध्यान देंगे कि कबीर सिंह पिक्चर में हीरो क्या क्या झेलता है, अगर वो याद रहेगा तो पूरा का पूरा सिस्टम अपने आप हो जाएगा। ठीक है ना दोस्तों, ये थी बहुत ही आसान सी ट्रिक अधिगम के कठिन काल को याद करने की। यदि यदि आपको पसंद आ रहा हो तो कृपया नीचे लगा लाल बटन दबाएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।